सबसे पहले तो आप लोग मिठाई खा लीजिए। मेरी शादी के सालगिरह के शुभ अवसर पे मेरी पूरी फैमिली अपना मुंह मीठा कर लीजिए। And very very good morning my dear and respected family, welcome back. एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल rsmitafestivevlog में। तो बताइए कैसे हैं सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। आप सभी की कुशलता की शुभकामना करती हूँ। तो मैं सुबह उठ करके नहा धो करके नई साड़ी पहन करके तैयार हो गई हूँ और पूजा कर ले रहे हैं अपने घर के मंदिर पे। बाहर में भी हम पूजा कर लिए हैं, सूर्य भगवान को अर्घ दे लिए हैं, जल चढ़ा लिए हैं, तुलसी माँ की पूजा कर लिए हैं और अपने अपने घर के मंदिर में पूजा कर रहे हैं। बिंदिया बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, झुमका बोले क्या बोले, साथ सजन का छूटे ना। बिंदिया बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, गजरा बोले क्या बोले, झुमका बोले क्या बोले, साथ सजन का छूटे ना। पूजा पाठ कर करके अब हम आ गए हैं अपने किचन में। सबसे पहले बनाएंगे हर दिन की तरह चाय। तो आ जाइए आप सब भी मेरे साथ पीने चाय। और हम लोग बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करते हैं, मान लीजिए बर्थडे में या एनिवर्सरी वगैरह में। हाँ, स्पेशल डे तो होता है, इसलिए अपने घर में शुरू से ही हम, मेरे घर में जब कोई बहुत ज़्यादा परिवार फैमिली बहुत बड़ी तो थी नहीं, इसलिए मुझे भी कुछ ज़्यादा जानकारी नहीं थी, तो इसलिए बना लेते हैं पूरी सब्जी खीर या जो भी अच्छा खाना होता है। मंदिर वंदिर चले जाते हैं, थोड़ा बहुत हो जाता है जो अपने से। हाँ, याद मुझे रहता है और खुशी भी मुझे होती है। तो आ जाइए आप सब, चाय बनकर रेडी हो गई है, चाय पी लीजिए। और देखिए हम क्या-क्या बनाते हैं, बने रहिए दिन भर मेरे साथ, पी लीजिए चाय। और अब हम बनाएंगे काबुली चना का Chola बना रहे हैं। तो इसकी रेसिपी हम जो भी खाना बनाए हैं उसकी रेसिपी हम शेयर कर रहे हैं। तो सबसे पहले चने को गलने के लिए रख देंगे कुकर में, नमक डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी। हम Chola में चाय पत्ती या कॉफ़ी वगैरह नहीं डालते हैं क्योंकि बच्चों को भी खाना पड़ता है और बच्चे जब ऐसे चाय नहीं पीते हैं, मेरे बच्चे चाय नहीं पीते हैं, तो जब ऐसे चाय नहीं पीते हैं तो Chola वगैरह में डाल करके उनको क्यों खिलाना, इसलिए। और मेरे मेरे Chola का कलर भी अच्छा आता है, ऐसा नहीं है कि चाय पत्ती नहीं डालते हैं तो कलर नहीं अच्छा आता है या टेस्ट नहीं अच्छा होता है, दोनों ही अच्छा बनता है। आप लोग देखिए और बताइए कैसा बनता है।
और अब हम ये Paneer की सब्ज़ी, Paneer बनाए हैं, Paneer की सब्ज़ी ही बनाए हैं। तो इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई गरम कर रहे हैं। कढ़ाई गरम करके इसमें कढ़ाई गर्म हो गई, इसमें तेल डाल दिए हैं, सरसों का तेल हम हम यूज करते हैं हमेशा मस्टर्ड ऑयल ही, सरसों का तेल। तो सबसे पहले लहसुन मिर्चा का तड़का दे दिए हैं और ये प्याज काट लिए हैं। प्याज काट करके प्याज टमाटर ये सब कट मेरा बेटा कर दिया था, जब तक हम पूजा कर रहे थे ना तो सब काट पीट करके वो रेडी कर दिया था। और इसी में हम जब थोड़ा गल जाएगा, प्याज गल जाएगा, मतलब बिल्कुल लाल नहीं करना है, बस थोड़ा सा उसको मुलायम करना है और सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर भी पक जाएगा तो इसको हम मिक्सी में पीसेंगे, पेस्ट बनाएंगे। इसमें हम डाल दिए हैं थोड़ा सा काजू, थोड़ा सा बादाम और थोड़ा सा मखाना का लावा, इस तरह से। अब इसको ढक देंगे और जब पक जाएगा तो इसको हम पीस लेंगे। ये पक गया है और इसको हम मिक्सी में निकालेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ सॉफ्ट होना है बस। और ये मसाला है, गरम मसाला सब, इसको हम सूखा ही पीसेंगे। इसका पाउडर बनाना है मुझे। ये पीस लिए हैं। ये टमाटर प्यूरी इसको हम बना लिए हैं। और अब हम गैस पे फिर से कढ़ाई रख दिए हैं, इसमें तेल डाल दिए हैं। कढ़ाई गर्म हो गई है तो इसमें हम Paneer फ्राई कर लेंगे। हम Paneer हमेशा फ्राई करके ही बनाते हैं, कच्चा Paneer मेरे घर में किसी को पसंद नहीं है। और Paneer को फ्राई करके गर्म पानी करके और उसमें थोड़ा सा नमक डाल करके हम उसमें Paneer को रख देते हैं। इस तरह से बनाने से, वैसे हम पहले भी बता चुके हैं अपने वीडियो में कि इस तरह से Paneer बनाने में हमेशा सॉफ्ट, Paneer की सब्ज़ी ठंडी होने के बाद भी Paneer इसका सॉफ्ट ही रहता है। और अब इसको निकल निकाल के हम पानी भिगो दिए हैं। इसमें डाल दिए हैं तेज़पत्ता और थोड़ी सी जीरा, प्याज, इसका हम इसमें तड़का लगा दिए हैं। और जो पेस्ट हम बना करके रखे हुए हैं वो इसमें अब हम ऐड कर देंगे।
ये इसमें हम इसमें डाल दें और जो भी उसमें लगा हुआ है वो सब इसमें हम धो के डाल देंगे ताकि बाहर वेस्ट ना हो। बहुत ज़्यादा इस सब बर्तन में सब बहुत ज़्यादा लग जाता है, जो भी मसाला वसाला हम लोग पीसते हैं तो बर्तन में बहुत ज़्यादा लग जाता है। पहले सिल पर पीसते थे तो उसमें भी लग जाता था, तो हम तो उसको भी, क्योंकि सिल साफ़ करके ही ना पीसते हैं, तो उसको भी हम धो करके उठा लेते थे, फेंकते नहीं थे। और मिक्सी का जो सांचा होता है इन सबको भी हम धो धो करके जिस बर्तन में जो भी लगा रहता है हम धो धो कर सब्जी में डाल देते हैं, फेंकते नहीं हैं। और ये मटर मटर को हम अभी डाल देंगे ताकि ये पक अच्छे से पक जाएगा। थोड़ा कड़ा हो गया है मटर, हालांकि ये नरम ही है, लेकिन फिर भी हम इसी समय डाल दें। मसाला और मटर दोनों एक साथ हो जाएगा, पक जाएगा। ये देखिए ग्रेवी तैयार हो गई। अब इसमें हम डाल देंगे Paneer. Paneer को भी थोड़ी देर मसाले में पका लेंगे। और अब डाल देंगे अपने टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। कुछ भी व्यंजन बनाइए उसमें अगर चीनी का बनाते हैं तो चीनी ना पड़े और नमक का बनाते हैं तो नमक ना पड़े तो सारा व्यंजन बेकार। इसलिए चीनी और नमक का विशेष ध्यान रखना पड़ता है। और अब हम डाल देंगे इसमें धनिया की पत्ती थोड़ी सी कट करके, ढक दिए। मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। फिर से एक बार धनिया की पत्ती डाल दिए। कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त बीच बीच में धनिया की पत्ती, अगर ग्रेवी वाली सब्ज़ी बन रही है तो थोड़ी थोड़ी देर पे जब भी आप उसको खोलिए चलाने के लिए, तो अगर धनिया की पत्ती है कट करके रख लीजिए, थोड़ी थोड़ी देर, देर पे उसको डालते रहिए तो सब्ज़ी का काफ़ी टेस्ट अच्छा आ जाता है। और हम Paneer की सब्ज़ी में मलाई और ये सब नहीं डालते हैं, मलाई दूध इनकी ग्रेवी नहीं लगाते हैं, क्योंकि शायद ऐसा कहा जाता है कि नमक और दूध एक साथ नहीं खाया जाता है। हालांकि Paneer भी दूध का ही बनता है पर रूप बदल जाता है, और हम नहीं डालते हैं। लास्ट में थोड़ा सा बटर मन होता है बच्चों का तो डाल देते हैं। और अब हम ये छोले का मसाला तैयार कर रहे हैं। Chola मेरा पक गया है तो इसमें हम प्याज, तेज़पत्ता, पंचफोरन का तड़का दे दिए हैं और मसाला प्याज, लहसुन, मिर्चा का कच्चा ही पीस लिए थे, इसको पीस करके उसमें डाले हैं और टमाटर काट के डाल दिए हैं। और जो गरम मसाला हम पीसे हैं, गरम मसाला हम Paneer में भी एक चम्मच डाले थे और इसमें भी एक चम्मच डाल देंगे। अगर अलग-अलग मसाला पीसते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा मसाला हो जाता है और ज़्यादा मसाला मेरे घर में किसी को पसंद नहीं है, खाना भी नहीं चाहिए, इसलिए हम पीस करके पाउडर बना लेते हैं। उसमें एक चम्मच, डेढ़ चम्मच, दो चम्मच जितना रहता है उसके अनुसार डाल दीजिए। और अब हम इसमें बना लेंगे जीरा राइस। जीरा राइस के लिए कुकर गरम करके उसमें घी गरम कर लिए, उसमें जीरे का तड़का लगा दिए और अब हम चावल डाल देंगे। खाना में हम यही बनाए थे, जीरा राइस, Paneer का सब, Paneer की सब्ज़ी और Chola. सुबह का खाना, ये हम सुबह का खाना बनाए हैं। अगर मेरा वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और जिसको भी शेयर कीजिए उसको बोलिए कि हाँ इनका चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लीज़ हेल्प मी। और अब हम ये मसाले में छोले को डाल दिए हैं।
देखिए कहाँ ख़राब लग रहा है। और थोड़ा सा इस तरह से मैशर से हम उसको चने को मैश कर दिए हैं ताकि थोड़ा सा ग्रेवी गाढ़ा गाढ़ा हो सके। आलू नहीं डाले हैं हम। अगर आपको मत पसंद है आलू तो आलू भी बॉयल करके डाल सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है, लेकिन हम नहीं डाले हैं। हम चने को ही थोड़ा सा मैश कर दिए हैं तो ग्रेवी मेरी गाढ़ी हो जाएगी। और अब मेरा Chola भी बनकर रेडी हो गया है। इसमें हम डाल दिए धनिया के पत्ती। ये दूध था तो थोड़ा सा दूध हम मतलब हमें गर्म करना था तो रख दिए बगल में, तो दूध भी मेरा साथ में गर्म हो जाएगा। ये देखिए मेरी Paneer बन गई, छोले बन गए। और ये खाना आप सभी के लिए प्लीज़ खा लीजिए मेरे एनिवर्सरी के शुभ अवसर पे, मेरे सारी फैमिली खा लीजिए। और अब हम बना लेंगे Cake. दोपहर का खाना पीना मेरा हो गया, सबका हो गया, आप सबका भी हो गया। और अब हम बना लेते हैं Cake. Cake के लिए एक कप सूजी, एक कप मैदा, थोड़ी सी इलायची पीसकर, गरी रेत कर इसमें हम कर देंगे, डाल देंगे। और चीनी, एक कप चीनी इस तरह से मिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। छोटी इलायची तीन चार पीस लिए थे। और इसमें अब घी ऐड कर देंगे। इसमें मिल्क पाउडर, मीठा सोडा, बेकिंग सोडा भी पड़ता है। तो मिल्क पाउडर मेरे पास था नहीं, और बेकिंग सोडा और मिल्क, बेकिंग सोडा और मीठा सोडा भी हम डाले, पर हम जब कैमरा में जब ये सब बना रहे थे ना तो उस समय हम डालना भूल गए थे। फिर बाद में मुझे याद, याद आया कि हम तो डाले ही नहीं, तो इसलिए जो है हम आ, उसमें डाल दिए थे, लेकिन हम कैमरा फिर नहीं लगाए। और ये मेरे पास मिल्क पाउडर नहीं था तो ये दूध को खूब खूब गाढ़ा कर दिए थे, जस्ट खोवा टाइप में, और इसको इसमें हम मैश कर दिए हैं तो उसका भी फ्लेवर अच्छा आ जाता है। अगर नहीं है तो आप ऐसे भी कर किया जा सकता है, ऐसे भी किया जा सकता है। और अब हम दूध में इसको फेंट लेंगे। इसमें पानी ऐड नहीं करना है, सिर्फ दूध में ही बनाना है। एक कप मैदा, एक कप सूजी, एक कप चीनी, ये अंदाज़ है। इसके अनुसार जिसको जितना बढ़ाना है बढ़ा सकता है। और पाउडर, मिल्क पाउडर, इतने में एक पैकेट दस रुपये वाला मिल्क पाउडर पड़ जाएगा। तो ये अंदाज़ है, इसके अनुसार Cake बनाया जाए। और हमारे घर में Cake सिर्फ यही पसंद है, इसलिए हम सिर्फ इसी Cake को बनाते हैं। यूट्यूब पे Cake तो बहुत हैं, जिसको जो पसंद है वो भी बना सकते हैं। और अब हम इस तरह से घी को, घी से ग्रीस कर लेंगे डिब्बे को, Cake डिब्बे को। और इस Cake को, इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करेंगे। Cake कट की दूसरी वीडियो होगी, तो प्लीज़ आप लोग उसे देखिएगा ज़रूर। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने में आप लोगों का तो कुछ ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, पर मुझे फ़ायदा हो जाएगा, तो कोई बात नहीं। कभी-कभी दूसरे के लिए भी कोई काम कर लिया जाता है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और इस तरह से उसमें ग्रीस कर लिए देसी घी को। और अब इसमें हम मैदा, बटर पेपर नहीं है, हम बटर पेपर कभी रखते भी नहीं है। इस तरह से मैदा इसमें पूरे चारों तरफ लगा देंगे। और अब इसमें हम बैटर डालेंगे तो बहुत ही अच्छे ढंग से निकल जाता है। और एक Cake, एक Cake को बनाने के लिए करीबन पौन घंटा चालीस पैंतालीस मिनट आपको पकाना पड़ेगा। थोड़ी सी एक दो मिनट आप तेज़ आंच में, उसके बाद उसके बाद कम आंच में, यानी फ्लेम को आपको लो रखना होगा और 45 मिनट के बाद आप इसे खोलिए तो आपका केक बन के रेडी हो जाएगा। और इसी के साथ मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ। मिलती हूँ इसी के पार्ट टू में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, अपने अपने घरों में खुश रहिए। Thank you.